Dear student, we have to discuss about the lifelong learning for the sustainable development. हम बात कर रहे हैं लाइफ लॉन्ग लर्निंग की। लाइफ लॉन्ग लर्निंग के अंदर जो हमारा मेन पैरामीटर्स है वो है अडल्ट एजुकेशन ट्रेनिंग्स। हम जैसे जैसे हमारी टेक्नोलॉजी चेंज हो रही है, हमें अपने नॉलेज को अपडेट करने की ज़रूरत है और इसको ना सिर्फ अपडेट करने की ज़रूरत है बल्कि इसे सेंसिटाइज करने की ज़रूरत है कि हमारे जो एडल्ट्स या एक्सपीरियंस लोग जो आज से चंद साल पहले, दस साल, पंद्रह साल, बारह साल, बीस साल पहले जिन्होंने अपना नॉलेज हासिल किया, नॉलेज की अपग्रेडेशन के बाद, नॉलेज के चेंज होने के बाद अब उन्हें न्यू नॉलेज चाहिए अपने नॉलेज को अपग्रेड करने के लिए। इसके अंदर हमें जिन बातों का ख्याल रखना है उसमें सबसे पहली बात तो जो है वो है हमारे पास नॉलेज को, इसको सेंसिटाइज करना कि जो हमारे एडल्ट्स हैं उनको पता होना चाहिए कि मुझे अपने ट्रेनिंग के ज़रिए मुझे अपने नॉलेज को अपग्रेड करना है। अगर उनको ये मालूम होगा तो वो फिर उसके ऊपर फोकस करेंगे। हमने लास्ट लेक्चर के अंदर भी बात की थी कि हमने primary education, university primary education और पावर्टी के ऊपर और इसके ऊपर तो हमने काफ़ी फंड्स एलोकेट कर दिए, मगर ये वाला पोर्शन जो है इसके ऊपर हमने ज़्यादा फोकस नहीं किया। अब इसको दो तरह से किया जा सकता है। एक जो बात है वो हमारे पास है पीयर ट्रेनिंग से, कि आप एक ग्रुप बना दें और ग्रुप बनाने के बाद हम उसके उधर टीम वर्क दें और एक दूसरे के साथ नॉलेज शेयरिंग से बात करें। दूसरा हमारे पास ये है कि ये बनाने से पहले जो बंदे की ट्रेनिंग की ज़रूरत है उसको ट्रेनिंग देने से पहले उसे खुद सेंसिटाइज होना ज़रूरी है। उसको मालूम होना चाहिए कि मेरे कौन कौन से एरियाज हैं जिनमें मुझे ट्रेनिंग की ज़रूरत है, क्योंकि नॉलेज तो उसके पास है कि अगर फ़र्ज़ करें उसने कोई भी course A B C D जो वो पढ़ रहा है या पढ़ा रहा है या काफ़ी अरसे से उसके ऊपर काम कर रहा है तो वो तो मौजूद है, लेकिन अब वक्त के साथ साथ उसके नॉलेज को इन्हांस करने के लिए कौन सी चीज़ें अपडेट करनी है, उसके अलावा उसे कौन सी चीज़ें जो हैं उसको लर्न करने की ज़रूरत है और उसके लिए किस किस्म की ट्रेनिंग की ज़रूरत है। क्या सिर्फ मेंटोरिंग से काम हो सकेगा? क्या सेल्फ लर्निंग से काम हो सकेगा? क्या ये पॉसिबल है कि उसके लिए चंद दिन की ट्रेनिंग वर्कशॉप करवाई जाए? अब जब हम ट्रेनिंग वर्कशॉप की बात करते हैं तो ट्रेनिंग वर्कशॉप करवाने के लिए हमें कॉस्ट, हमें फाइनेंस की ज़रूरत है।
अब sustainable development गोल्स के अंदर हमने जिस वक्त ये बात की तो हमारा ज़्यादा फोकस या ज़्यादा फंड्स जो हैं वो हमारे दो चीज़ों पर चले गए। एक तो हमारे पास फ्री एजुकेशन के ऊपर, जिसके ऊपर हमने फंड्स एलोकेट किए ताकि वो लोग जो अपने बच्चों की फ़ीसें अदा नहीं कर सकते, उनकी किताबें नहीं ले सकते, उनकी यूनिफॉर्म नहीं ले सकते, तो हमारे फंड्स ज़्यादा एलोकेट वहाँ पे हो गए। अब हम जब ट्रेनिंग के पोर्शन को हम टारगेट करेंगे तो उसके लिए हमें फंड्स एलोकेशन की ज़रूरत है। अब sustainable development के अंदर जो लाइफ लॉन्ग लर्निंग है उसके मुख्तलिफ मोड्स बना दिए गए या मुख्तलिफ अंदाज में उसे जो है ना लाइफ लॉन्ग लर्निंग को लिया गया। उसके अंदर जहाँ पे हमने पीयर लर्निंग की बात की, अब वहाँ पे पहले नंबर पे हर पर्सन जो प्रोफेशनल है उसे सेंसिटाइज करने के बाद उसके लिए ज़रूरी है कि वो खुद गैप को आइडेंटिफाई करे। जब वो अपने गैप को आइडेंटिफाई कर लेगा तो उसकी आइडेंटिफिकेशन के बाद नेक्स्ट मरहले में वो फिर अपना फैसला करेगा कि उसे ये लर्निंग कैसे करनी है। क्या वो सेल्फ लर्निंग से अपग्रेड करेगा अपने आप को, या वो पीयर लर्निंग की तरफ जाएगा, या वो अपनी ऑर्गेनाइजेशन को लिख के देगा कि ये वो एरियाज हैं जिन्हें मुझे ट्रेनिंग की ज़रूरत है, और उसकी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो उसके ऊपर प्लान बनाएगी और प्लान बनाने के बाद उसकी ट्रेनिंग का बंदोबस्त किया जाएगा। अब लाइफ लॉन्ग लर्निंग के अंदर जब हम बात करते हैं, ये most people spend more of the lives are adult than the children. तो this observation should not be any way undermine the conceptual convictions that the learning can and should be life long occupation. अब देखें, अगर हम इसको ओवरऑल गुफ्तगू करें, इंडिविजुअल की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसको आइडेंटिफाई करे, आइडेंटिफिकेशन के बाद उसके जो पैरामीटर्स बनाने हैं या उसकी ट्रेनिंग का जो मॉड्यूल बनेगा या वो ट्रेनिंग की जो नीड की जाएगी, तो उस नीड असेसमेंट के बाद उसके जो प्रोसीजर होगा उसकी सजेशन इंडिविजुअल खुद देगा। और जैसे मैंने आपको बताया, वो सेल्फ भी कर सकता है, अपग्रेड कर सकता है अपने आप को। आजकल मुख्तलिफ वीडियोस में मुख्तलिफ वीलॉग्स, मुख्तलिफ चीज़ें मौजूद हैं, नेट के ऊपर मौजूद हैं, आप उसे लर्न कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे पीयर लर्निंग से भी कर सकता है और तीसरे नंबर पे अपनी ऑर्गेनाइजेशन को जो है वो बता सकता है कि ये मेरे एरियाज़ हैं और यहाँ पर मुझे ट्रेनिंग करवाई जाए।